नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life पे। शुरू करते हैं chitra bharti kathamala की एक और मज़ेदार comics, privatedetectivekapil, MAUT KA FARISHTA PART 2। तुम बैठे नहीं थे बल्कि तुम सो रहे थे। ओह, लेकिन यह देखो, लगता है मिस्टर श्याम सुंदर सिगरेट बहुत पीते थे। पिछले एक घंटे में उन्होंने लगभग पंद्रह सिगरेट पी डाली। लेकिन तुम यह कैसे कह रहे हो कि यह आत्महत्या नहीं हत्या है? सिगरेट के धुएं की महक से जरा सूंघो। मुझे तो कोई महक नहीं आ रही। मुझे भी नहीं आ रही। यह क्या कहना चाहता है? आप समझे नहीं कि कपिल क्या कहना चाहता है। नहीं, खैर जाने दीजिए। आओ लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेजकर हम दलबीर सिंह और यूसुफ खान के पास चलते हैं। बाद में मिस्टर दलबीर सिंह और मिस्टर यूसुफ खान, आपको शायद पता नहीं है कि हम पुलिस के आदमी हैं। कोई खूंखार कातिल आप लोगों की जान के पीछे पड़ा है। हम आपसे सिर्फ यह जानना चाहते हैं कि आपके ख्याल से यह व्यक्ति कौन हो सकता है। ह-, हमको कुछ नहीं पता, हम शरीफ आदमी हैं। मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि यह हो क्यों रहा है। हम वापस जाना चाहते हैं। ये लोग कुछ बात छिपा रहे हैं। नहीं, जब तक मुझको कातिल का पता नहीं लग जाता मैं इस लॉज से किसी को भी बाहर नहीं जाने दे सकता, क्योंकि वह रहस्यमय कातिल कोई भी हो सकता है। शायद आप दोनों में से ही कोई कातिल हो। ह-, हम? हाँ, वैसे भी कंपनी की शर्त के अनुसार आप तेरह दिन से पहले वापस नहीं जा सकते। बाहर। कपिल साहब, मैंने तो आपकी बड़ी तारीफ सुनी थी, लेकिन अब तक तो आप कुछ नहीं कर पाए। मिस्टर मैनेजर, इस केस में मुझे इस लॉज में रह रहे हर आदमी पर शक है, आप पर भी। जी, जी, लेकिन मैं वादा करता हूँ कि अगले चौबीस घंटे के अंदर कातिल मेरी हिरासत में होगा। तो क्यों नहीं, क्यों नहीं? सुनील, मुझे मैनेजर पर भी शक हो रहा है, क्योंकि वही एक ऐसा आदमी है जिसके पास हर कमरे की डुप्लीकेट चाबी रहती है और जो इस लॉज के चप्पे चप्पे से वाकिफ है। हो सकता है, वैसे भी शक्ल से वह कोई शरीफ आदमी नहीं लगता। और उसी रात जब कपिल यूसुफ खान के कमरे की निगरानी कर रहा था, कोई दबे पांव यूसुफ खान के कमरे की तरफ बढ़ रहा है। वह परछाई यूसुफ खान के कमरे के सामने आकर रुक गई। उसने चौकन्ना होकर चारों तरफ देखा। फिर दरवाजे में एक चाबी घूमी और दरवाजा धीरे धीरे खुलने लगा। आप क्या चाहते हैं भाई साहब? यह आपके हाथ में क्या है? जहर? अचानक वह व्यक्ति तेजी से घूमा। ढिशुम! चुपचाप भाग जाओ यहाँ से, वरना जान से हाथ धो बैठोगे। तुमसे ज्यादा खतरनाक लोग मुझे खत्म करने की कोशिश कर चुके हैं मिस्टर मैनेजर, लेकिन आज तक कोई कामयाब नहीं हुआ। अब बताओ, यहाँ तुम क्या करने आए थे और इसमें क्या है? हशीश। यह मिस्टर यूसुफ ने मुझसे मंगवाई थी। उन्होंने ही मुझसे इस वक्त आने को कहा था ताकि किसी को यह बात पता न चले। आप चाहें तो मिस्टर यूसुफ से खुद ही पूछताछ कर ले। दरअसल मिस्टर कपिल, इस लॉज में बड़े-बड़े लोग आकर ठहरते हैं। उनके शौक भी अजीबो-गरीब होते हैं और ना चाहते हुए भी हमको उनकी मांगें पूरी करनी पड़ती हैं।
वह सब तो ठीक है, लेकिन यह पिस्तौल आप किस खुशी में रखकर घूमते हैं? जब से मेरी लॉज में यह हत्याएं होनी शुरू हुई हैं तब से मैं इसे अपने पास ही रखता हूँ। पता नहीं कब कातिल से मुठभेड़ हो जाए। अच्छा, पर कपिल अपनी बात पूरी कर भी नहीं पाया था कि तभी एक चीख ने पूरी लॉज को कंपा दिया। यह चीख दलबीर सिंह के कमरे की तरफ से आई है। क्या हुआ सुनील? दलबीर सिंह अभी अभी चीखा था, दरवाजे में ताला लगा है और वह कोई जवाब नहीं दे रहा है। चाबी मंगवाने का समय नहीं है। लगता है आज फिर एक दरवाजा तोड़ना पड़ेगा। तुम पीछे हटो। रुको, मेरे पास मास्टर की है, यह दरवाजा उससे खुल जाएगा। सुनील ने अपनी जेब से मास्टर चाबी निकालकर ताले में लगाई और दरवाजा एक चरमराहट के साथ खुल गया। दलबीर साहब, दलबीर साहब! कोई जवाब नहीं। अंदर बिल्कुल अंधेरा है। रुको, मैं पहले अंदर जाकर लाइट जलाता हूँ। सुनील अंधेरे कमरे में घुसा। उफ, अंधेरे में बत्ती का स्विच ही नहीं मिल रहा है। अचानक सुनील को किसी चीज से ठोकर लगी। आह, यह जमीन पर क्या गिरा है? तभी बत्तियां जल उठी। कि कौन? ओह, कपिल। लेकिन यह क्या है? तीसरी हत्या या आत्महत्या? खिड़की रोशनदान अंदर से बंद है, हत्यारा कहाँ से अंदर आ सकता है? हाँ, अब मुझे सारी बातें समझ में आ रही हैं। तुम मास्टर की से ताला खोलकर अंदर गए, दलबीर सिंह को क्लोरोफॉर्म सुंघाकर बेहोश किया, उसके पेट में छुरा घोंपकर उसकी मुट्ठी में पकड़ा दिया और फिर तुम एक चीख मारकर बाहर आ गए। जब मैं यहाँ पहुंचा तब तक तुम दरवाजे में ताला लगाकर बाहर आ चुके थे, लेकिन जल्दीबाजी में तुम लाश के पास आत्महत्या का वह नोट रखना भूल गए थे जो तुमने पहली दोनों लाशों के पास रखा था। तुम वह आत्महत्या का नोट रखने जानबूझकर लाश के पास गए थे, यह बहाना बनाकर कि तुम बत्ती का स्विच ढूंढ रहे हो। तुम्हारे पास अपनी बात का क्या सबूत है? यह आत्महत्या का नोट, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि इस पर सिर्फ तुम्हारी उंगलियों के निशान होंगे। मैं सोच भी नहीं सकता था कि तुम पुलिस के आदमी होकर ऐसी नीच हरकत भी कर सकते हो। असंभव, क्योंकि हम लोग कातिल को देख चुके हैं और सुनील वह कातिल नहीं है, कातिल गंगू है। अब तुमको सोचने की कभी जरूरत नहीं पड़ेगी। पकड़ो, वह बाहर भाग रहा है। कपिल भी अपनी पिस्तौल उठाकर बाहर भागा। साहब, वह इस खिड़की से कूदकर बाहर गया है। कपिल भी बाहर कूद गया। वह इधर तो कहीं दिखाई नहीं दे रहा। मैं यहाँ हूं। कपिल भागकर वहां पहुंचा। गायब हो गया। वह इस इलाके को मुझसे ज्यादा अच्छी तरीके से जानता है। यहाँ पर छिपने की हजारों जगह हैं। वह यहाँ कहीं पर भी छिपा हो सकता है। मैं यहाँ हूँ। कपिल फिर भागा, फिर गायब हो गया। तभी कपिल को पीछे से किसी ने धक्का दिया और कपिल हजारों फीट गहरे खड्डे में लटक गया। हा हा, महान जासूस कपिल जी, मैं इंस्पेक्टर सुनील नहीं हूँ। वह बेचारा तो मेरी कैद में है। उसका अपहरण तो मैंने हवाई जहाज पर बैठने से पहले ही कर लिया था। एयरपोर्ट पर सुनील के बदले मैं तुमसे मिलने आया था। फिर तुम कौन हो? ये हत्याएं तुमने क्यों की?
पहले मैं यह मास्क और कपड़े उतार दूं। हाँ, अब ये बातें तुमको बताने में कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि आज तक इस खाई में गिरकर कोई जिंदा नहीं बचा है। मेरा नाम गंगू है। यह बात आज से दस साल पहले की है। तुम्हारे शहर के ये चारों सम्मानीय व्यक्ति उसी शहर की एक गंदी बस्ती में रहते थे। लोग इनको गुंडे कहते थे। उस वक्त मैं एक सीधा साधा टैक्सी ड्राइवर था। मैं इनकी बगल में ही रहता था। एक दिन यह चारों मेरे पास आए। यार गंगू, आज तू जरा टैक्सी में हमें घुमा ला। मैं तैयार हो गया। रास्ते में इन लोगों ने अपने मुंह पर कपड़े बांध लिए। यह क्यों? हम आज एक अपने दोस्त को डराने जा रहे हैं। वाह, हाँ हाँ, बड़ा मजा आएगा। बस गाड़ी रोक दो। इन लोगों ने गाड़ी एक बैंक के सामने रुकवाई। ये लोग वास्तव में बैंक लूटने आए थे। थोड़ी देर बाद, जल्दी चलो गंगू, इन थैलियों में क्या है? कुछ नहीं, ऐसे ही। हम थोड़ी ही दूर पहुंचे थे कि पुलिस जीप हमारे पीछे लग गई। तुम्हारा दोस्त शायद तुम लोगों को पहचान नहीं पाया, उसने पुलिस बुला ली। वे गोली चला रहे हैं। पुलिस को चकमा देना अब तुम्हारा काम है गंगू। अभी लो। मैंने टेढ़ी मेढ़ी सड़कों पर गाड़ी तेजी से भगानी शुरू कर दी और पुलिस जीप बहुत पीछे रह गई। शाबाश गंगू, अब हम चलते हैं, पर आज की बात किसी को बताना मत, तुमको दोस्ती की कसम। कैसी बातें करते हो यार। घर पहुंचकर मैंने देखा कि एक थैला मेरी टैक्सी में ही छूट गया था। मैंने सोचा कि यह थैला कल मैं उनके पास पहुंचा दूंगा। इसे पुराने बक्से में छुपाकर रख दूं, पता नहीं क्या है इसमें। लेकिन वह अगला दिन कभी नहीं आया। अलविदा मिस्टर कपिल। अ, हाथ छूट रहा है, मैं गिर जाऊंगा। आ! और कपिल हजारों फीट गहरे खड्ड में गिरता चला गया। आ! हा हा, जो काम बड़े बड़े नामी गुंडे नहीं कर पाए उसको आज मैंने कर दिखाया। मैं महान हूँ। अब मेरे और यूसुफ खान के बीच कोई नहीं आएगा। लॉज में लोग सुनील को ढूंढते रह जाएंगे और गंगू आराम से यूसुफ खान को भी ठिकाने लगा देगा। जल्दी ही अब यूसुफ खान का कत्ल होगा और मेरा काम खत्म हो जाएगा। वह कमरा उसी का है, वह अंदर ही बैठा है। हिलने की कोशिश मत करना यूसुफ खान, वरना मरने में तुमको ही ज्यादा तकलीफ होगी। तुम भी हिलने की कोशिश मत करना गंगू, वरना गोली सीने से पार हो जाएगी। क-, कपिल, तुम तुम तो खाई में गिर गए थे। मैं खाई में गिरा नहीं था, बल्कि एक झाड़ी पकड़कर लटका हुआ था। मैंने गिरने से पहले ही एक मजबूत झाड़ी पकड़ रखी थी और तुम यह समझते रहे कि मैं मर गया। फिर तुम्हारे वहां से हटते ही मैं ऊपर चढ़ आया और एक छोटे रास्ते से भागकर यहाँ तुमसे पहले पहुंच गया। अब अपने आप को चुपचाप मेरे हवाले कर दो गंगू, इसी में तुम्हारी भलाई है। नहीं, गंगू को कोई जिंदा नहीं पकड़ सकता। नहीं गंगू, बेवकूफी मत करो। अपराधियों का अंत हमेशा बुरा ही होता है यूसुफ खान, जैसा तुम्हारे तीन साथियों का हुआ, गंगू का हुआ और अब तुम्हारा होगा। चलो अब तुमको वापस ले जाकर कानून के हाथों सौंप दूं। और फिर कपिल यूसुफ खान के साथ वापस अपने शहर की तरफ उड़ चला। एक दिन बाद कपिल इंस्पेक्टर खन्ना और असली इंस्पेक्टर सुनील के साथ बैठा था।
मुझे पता ही नहीं चला कि मेरे सिर पर कब चोट पड़ी और फिर जब मुझे होश आया तो मैं कैद में था। लेकिन अगर इंस्पेक्टर खन्ना मेरे अपहरणकर्ताओं को न भी पकड़ पाते तो भी वे मुझे चार दिनों बाद छोड़ देते। एक दिन वे आपस में कुछ ऐसी ही बातें कर रहे थे। उसका एक कारण था, गंगू तुम्हारे भेष में चारों सेठों का कत्ल करके तुम्हारा भेष उतार देता और फिर तुमको पुलिस के हवाले कर देता। कत्ल वह करता और फांसी तुमको लगती। लेकिन तुम्हें उस पर शक कब हुआ? सुनील उर्फ गंगू पर सबसे पहला शक मुझे यह देखकर हुआ कि हत्याएं उनकी ही हो रही थी जिनकी निगरानी वह कर रहा था। दूसरे शक का कारण उसका हर हत्या के समय घटनास्थल पर मौजूद होना था और तीसरा शक इसलिए कि वह हर हत्या को आत्महत्या बताने लगता था। सबसे पहले एंथनी की हत्या को लो। वह तो तुमको पता ही है कि बाएं हाथ में पिस्तौल और दाहिनी कनपट्टी पर घाव देखकर मैंने यह समझ लिया था कि यह आत्महत्या नहीं, हत्या है। उस वक्त श्याम सुंदर ने गंगू को भागते देखा था, लेकिन पकड़े जाने पर सुनील उर्फ गंगू ने उल्टा बताया, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैंने कातिल को इधर भागते देखा था। श्याम सुंदर के केस में ऐश ट्रे ताजे पिए सिगरेट के फिल्टरों से भरा था, लेकिन कमरे में सिगरेट के धुएं की गंध बिल्कुल भी नहीं थी, जबकि खिड़की और दरवाजा बंद थे। अगर खिड़की सिगरेट पीते वक्त बंद होती तो कमरे में धुआं बुरी तरह से भरा होता। मतलब साफ था कि खिड़की बाद में बंद की गई ताकि हत्या को आत्महत्या का रूप दिया जा सके। घटनास्थल पर मुझे क्लोरोफॉर्म में भीगी रुई भी मिली थी। वास्तव में गंगू ने श्याम सुंदर को क्लोरोफॉर्म सुंघाकर बेहोश किया और फिर उसको गर्दन में फंदा डालकर लटका दिया। फिर उसने खिड़की बंद की और बाहर से दरवाजा लॉक करके सोने की एक्टिंग करने लगा। बाकी रही दलबीर सिंह के कत्ल की बात, तो वह तुम लोग लॉज के मैनेजर से पहले ही सुन चुके हो, लेकिन तुम लोगों को शायद यह नहीं पता कि गंगू के कातिल होने का सबसे बड़ा सबूत मुझे उसी कत्ल के दौरान मिला। वह था गंगू के पास मास्टर चाबी की मौजूदगी। हर कत्ल में कातिल चाबी से दरवाजा खोलकर अंदर गया था। यह काम सिर्फ गंगू और मैनेजर ही कर सकते थे। और दलबीर सिंह के कत्ल के समय मैनेजर मेरे साथ खड़ा था। मेरा सारा शक गंगू पर तभी से केंद्रित हो गया। लेकिन ये आत्महत्या की चिट्ठियां तो मरने वालों की ही लिखावट में थी। नहीं, ये सभी गंगू ने ही लिखी थी। उसने प्लान तो बहुत बढ़िया बनाया था। अगर मैं साथ न जाता तो गंगू शायद कभी पकड़ा भी न जाता। तुमने एक बार फिर अपना कमाल कर दिखाया कपिल, हमेशा की तरह। तो यह थी privatedetectivekapil की एक मज़ेदार कॉमिक्स। ऐसे ही मज़ेदार कॉमिक्स के लिए बने रहे मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।